हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों यहाँ एक और इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ। ये वीडियो हमारे कुछ सब्सक्राइबर के डिमांड पे बना है कि सर बताइए कि bathroom में जो मिनिमम साइज़ यानी कम से कम जगह में जो bathroom बनाना है घर में वो कितना बड़ा बनाया जाए। तो यहाँ वही चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कि अब ये आप bathroom देख रहे हैं, ये bathroom की आप यहाँ चौड़ाई देखिए, ये चार फुट की है, ठीक है। तो कम से कम जो आपको bathroom bathroom की चौड़ाई रखनी है वो चार फीट रखनी है। और इसकी ये जो लंबाई है, लंबाई यहाँ आप देख सकते हैं कि ये आठ फुट की रखी गई है और अगर दीवार हटा दे तो लगभग साढ़े सात फीट आता है। तो चार फीट बाई साढ़े सात आठ फीट का अब आपको मिनिमम bathroom रखना है। अब यहाँ देखिए ये कंबाइन है, यानी कि आपको ये toilet का पोर्शन दिख रहा है, ये ये तीन फीट ऐसे है और इसका जो ये चौड़ाई है ये लगभग आपको चार फीट है, ठीक। और ये छः इंच उठा हुआ है अपने फर्श से। ये जो bathroom का एरिया है इधर आप देख रहे हैं, ये मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, ये लगभग आप तीन फीट उधर छोड़ देंगे तो ये यहाँ लगभग चार साढ़े चार फीट ये आगे निकला है और ऐसे चार फीट है। तो और ये आप देख सकते हैं toilet का सीट वो अब हमारे bathroom के फर्श से छः इंच ऊपर उठा हुआ है। अब ये मिक्सचर आप देख रहे हैं, wall mixture लगाया गया है। wall mixture दोस्तों ये आपको कम से कम तीन फीट के हाइट पे लगाना है। ऊपर ये हेड शावर आप देख रहे हैं जिसे हम झरना कहते हैं, तो झरना जो लगाना है ये लगभग अपना साढ़े छः फीट के ऊपर लगाना है, सात फीट पे। अब इसमें जो टाइलिंग की गई है, टाइलिंग आप यहाँ देख सकते हैं कि एक फीट बाई दो फीट का यहाँ टाइल यूज किया गया है और टाइल जो लगाई गई है लगभग यहाँ पे करीबन आठ फीट की ऊंचाई पे तक लगाई गई है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि जो मैं आपको टाइल दिखा रहा हूँ ये ए, मतलब वॉल टाइल काफ़ी सुंदर कलर में लगाई गई है। और दूसरी बात एक चीज़ और आपको बता दूँ, यहाँ आप ध्यान दीजिए कि इसमें आपको जो वेंटिलेशन दिखाई दे रहा है, आपको एक फीट बाई एक फीट का मिनिमम वेंटिलेशन छोड़ना है जिसमें आपका पंखा लग लग सके, एग्जॉस्ट फैन। और इसमें आपको गीजर का पॉइंट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आपको बहुत bathroom में गीजर लगाना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है, तो गीजर का भी आप पॉइंट बना के चलेंगे। आप देख सकते हैं कि जो हमारा toilet सीट है उसके ऊपर यहाँ पे सीलिंग में लाइट दी गई है। लाइट के लिए हम यहाँ पे पीओपी का डिज़ाइन भी छोटा सा दिया गया है जिससे कि हमारा bathroom और सुंदर बन जाता है। अब ये देखिए, पहले मैं आपको दिखा दूं कि जो आपको toilet बनाना है वो बनाना कैसे है। यहाँ आप देख सकते हैं फ़र्श से जो आपको ये छत दिखाई दे रहा है, ये नॉर्मल जो हमारा रूम का छत है दस फीट तक का, ये लगभग सेम उसी पोर्शन पे हमारा छत है। कहाँ तक? जो bathroom का एरिया है जहाँ हमें नहाने के लिए यूज करना है, मतलब कि साढ़े चार फीट तक गेट से। अब साढ़े चार फीट के आगे जो आ, आप देख सकते हैं वो toilet का जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है उधर का तीन फीट, उसका आप देखिए ध्यान से छत देखिएगा तो एक फीट डाउन है। तो ये क्या है, हमारा sunken slab है जिसको हम डाउन स्लैब भी बोलते हैं। अब ये डाउन स्लैब क्यों बनाया जाता है? ताकि उसी डाउन स्लैब में हमारा जो ये इंडियन सीट लगाने के लिए उसके नीचे आप पीट रैप डालेंगे, पाइप डालेंगे, तो वो उसी में डाउन स्लैब में घूम सके। फिर हम उस पर सीट लगाएंगे तो सीट हमारा ज़्यादा ऊपर नहीं उठेगा। अगर हम डाउन स्लैब नहीं देंगे तो फिर हमारा आठ से एक एक इंच पाइप ले लेगा, फिर सीट लगाएँगे तो डेढ़ से दो फीट उठ जाएगा, तो जो कि काफ़ी ऊंचा हो जाएगा, जिससे हमारा पूरा toilet ख़राब हो जाएगा। अब ये देखिए, इसमें जो दरवाज़ा लगाया गया है दोस्तों, ये पीवीसी का दरवाज़ा है, बहुत ही सुंदर और मजबूत दरवाज़ा होता है, साथ में ये वाटर प्रूफिंग होता है। ऐसे इसकी हाइट सात फीट दी गई है और जो इसकी चौड़ाई रखी गई है, चौड़ाई यहाँ पे लगभग ढाई फीट की यानी तीस इंच की रखी गई है। अब ये पीवीसी का दोस्तों आजकल ट्रेंड में दरवाज़ा चला है। आप देखिए, अगर अल्युमिनियम का दरवाज़ा लगाएंगे तो अल्युमिनियम में एक ही कलर डिज़ाइन आपको मिलता है, बहुत सारा डिज़ाइन नहीं मिलता है, इसलिए उसको लोग ज़्यादा प्रीफर नहीं करते हैं। मजबूत वो भी है, टिकाऊ है, वाटर प्रूफिंग है, लेकिन आप पीवीसी का लगाएंगे ना तो पीवीसी में आपको बहुत सारी डिज़ाइनें मिल जाती हैं और मजबूत भी होता है, साथ में वाटर प्रूफ भी होता है, जो कि सालों साल चलता है। और वहीं आप एमएस वगैरह का लोहे का दरवाज़ा लगाते हैं तो वो सड़ने लगता है, लकड़ी का दरवाज़ा टेढ़ी होने लगती है, पलाइयाँ उखड़ने लगती है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप पीवीसी का दरवाज़ा लगाएं। अब ये जो पीवीसी का दरवाज़ा है दोस्तों, मैं बताया था कि सात फीट इसकी ऊंचाई है और तीन फीट ढाई फीट इसकी चौड़ाई है। तो जो ये दरवाज़ा आपको बना बनाया मार्केट में अट्ठारह सौ रुपये से लेके दो हज़ार रुपये में बहुत अच्छा दरवाज़ा मिल जाता है और ये बहुत आसान होता है। आप ले आएंगे, बस उसको आपको जो हमारा ये दीवार है दोनों साइड विथ फ्रेम के साथ मिलता है अठारह सौ से दो हज़ार रुपये में। आपको बस स्क्रू से उसको टाइट कर देनी है, वो फिक्स करने में बिल्कुल सही होता है। उसमें आपको कोई ज़्यादा ऐसा नहीं है कि लेबर कॉस्ट एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लग रहा है, जैसे कि लोहे के दरवाजे में लगता है। तो दोस्तों, मेरे कहने का मतलब है कि जो मिनिमम आपको जो अपने toilet और प्लस bathroom आप बना रहे हैं तो जो साइज़ रखनी है वो चार फीट चौड़ी रखनी है कम से कम, और जो लंबाई उसकी रखनी है कम से कम सात फीट होना चाहिए। अगर आप चार बाई आठ का bathroom बनाते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि तीन फीट आप जैसा इसमें देख रहे हैं आपका toilet का जहाँ पे सीट लगेगा वो पोर्शन निकल जाएगा, बाकी साढ़े चार से पाँच फीट जो है ये आपका आपका bathroom में यूज हो जाएगा नहाने के लिए, क्योंकि उसमें आप झरना के लिए यूज करेंगे, बाल्टियाँ रखेंगे पानी भरने के लिए, तो वो काफ़ी कंफर्टेबल होता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँ।